विद्यार्थी मित्रों, आज हम डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर विश्वविद्यालय के बीए तृतीय वर्ष के षष्ठम सत्र के अंतर्गत हिंदी साहित्य का आधुनिक इतिहास इस प्रश्न पत्र को देख रहे हैं। इस प्रश्न पत्र के अंतर्गत हमने इससे पूर्व ही आधुनिक काल की परिस्थितियों पर क्या है प्रकाश डालना प्रारंभ किया, जिसमें हमने आधुनिक काल की राजनीतिक, सामाजिक और धार्मिक परिस्थितियों को सविस्तार से देखा। अब हम इस अध्याय के अंतर्गत से अंतिम जो परिस्थितियों का पॉइंट है या हम कहेंगे पृष्ठभूमि है, उसे देखकर इस अध्याय को आज के इस घंटे में समाप्त करने का प्रयास करने वाले हैं। तो देख लीजिए, आज हम आर्थिक तथा साहित्यिक परिस्थितियाँ या दूसरे शब्दों में यूँ भी कह सकते हैं आर्थिक तथा साहित्यिक पृष्ठभूमि। तो हम इस अध्याय के अंतर्गत के इस दो पॉइंट को छोटे-छोटे आप लोगों के सम्मुख रखते हुए उसे जो है तो क्या है प्रस्तुत कर रहे हैं। तो देख लीजिए सुचारू रूप से आर्थिक तथा साहित्यिक परिस्थिति पर हम जो है तो विचार प्रकट कर रहे हैं। यूँ तो अंग्रेजी शासन का आरंभ होते ही देश की आर्थिक दशा बिगड़ने लगी थी। दिन प्रतिदिन निर्धन होते जा रहे थे। सच तो यह है कि मशीन युग प्रारंभ होने के कारण हमारे ग्रामों की, हमारे मुल्क के ग्रामों की पूर्व जो व्यवस्था थी वो जो है तो क्या है पूरी तरह से चरमरा गई थी। पहले पहल हमारे ग्राम भारतवर्ष के स्वयं पूर्ण थे, स्वयं उत्पादन कर लेते थे। अंग्रेजी पूंजीवाद की माया के नीचे देश पूंजीवाद को पनपाने के अवसर को प्राप्त करता हुआ अंग्रेजी साम्राज्यवादी आर्थिक नीति से देश की अधिकांश जनसंख्या जो कि कृषि पर निर्भर किया करती थी, वो गाँव की अर्थनीति में जमींदार, महाजन, व्यापारियों का कुचक्र होने लगा, क्योंकि उनके स्वार्थ एक समान ही थे। जैसे अंग्रेज शासन के थे वैसे ही जो है तो ये जो जमींदार है, महाजन है, व्यापारी है, ये दोनों क्या है, एक चट्टे के बट्टे हो गए और एक सिक्के के दो पहलू हो गए और इस कारण हमें दिखाई देता है कि अवस्था क्या है, बद से बदतर होने यहाँ लगी हुई हमें देखने के लिए मिलती है। तो अब इसमें हम यदि देखें तो पता चलता है कि स्वयं अंग्रेजी भारतवासियों से सस्ते कीमत पर कच्चा माल खरीदते थे और वो खरीद कर उसका जो है तो पक्का माल वो तैयार करते थे और महँगे दामों में जो है तो क्या है, उसे लाकर जो है तो बेचते थे और इस मशीन युग के साथ साथ क्या है, दासता का बंधन भी और अधिक पेचीदा हो गया। गुलामों की शारीरिक बंधनों की अपेक्षा आर्थिक शोषण की जो है तो प्रक्रिया को यहाँ पर क्या इन्होंने प्रारंभ किया। यदि सूक्ष्मता से या गहराई से भारत पर विदेशी पूंजीवाद की चर्चा की जाए तो ऐसा पता लगता है कि पूंजीवाद भी देश को निचोड़कर रखने में अंग्रेजों ने क्या है, कोई कसर नहीं रखी। यानी देश के जो गरीब गुरबा है, मध्यम वर्गीय है, निम्न वर्गीय है, ऐसे लोगों को जो है तो ये पूंजीवाद के माया जाल में लाकर समाज में वर्ग भेद में वृद्धि कर कर समस्त सामाजिक आंदोलनों, हलचलों, असंगतियों का विरोध कर प्रतिबिंबित हमारे साहित्य में जो है तो क्या इसकी झलक जो हमें देखने के लिए मिलती है, इससे हमें जो है तो क्या है पता चलता है कि किस प्रकार से अंग्रेजों ने अपने शासन काल के अंतर्गत जो है तो हमारी सोने की चिड़िया को किस तरह से लूटा, है ना। जो उसमें चाहे भारतेंदु हरिश्चंद्र हो या चाहे हमें दिखाई देता है अन्य विद्वान हो, सबने अपने अपने विचार रखे हुए हैं। उनके काव्य साहित्य के समय में या गद्य साहित्य के समय में हम उस पर क्या है विस्तृत चर्चा तो करने वाले हैं, किंतु आज हम इस घंटे में सिर्फ और सिर्फ धार्मिक और सामाजिक परिस्थितियाँ जैसे हमने इससे पूर्व देखी, वैसे ही क्या है आर्थिक और साहित्यिक परिस्थितियों पर क्या है प्रकाश डालने वाले हैं। तो मैंने आपको बतलाया कि भारत की स्थिति कैसी थी, अंग्रेजों का दमन चक्र कैसा चल रहा था, वो कैसे माया जाल में फंसा रहे थे। सही अर्थ में यदि आप देखें तो पता चलता है कि सन अठारह सौ सत्तावन के बाद अंग्रेज शासन भारत में अच्छी प्रकार से क्या है जम गया था। इसके परिणाम स्वरूप मध्यकालीन सामंती व्यवस्था और संस्कृति का लोप होने लगा था।
उस सामंती युग का अंत और आधुनिक युग का आरंभ इतिहास की आवश्यकता थी। यदि कपटी अंग्रेज़ों को आगमन न भी हुआ होता तो भी यह आर्थिक और सांस्कृतिक क्रांति हमारे देश में अवश्य होती, ऐसा कुछ विद्वानों का कहना है। विदेशियों के आगमन से इस क्रांति में विलंब हुआ, ऐसा भी वो मानते हैं। हमारे देश में अंग्रेज़ आने के पूर्व व्यवसाय और उद्योग काफ़ी फैले हुए थे। मैंने कहा ना, ग्राम कैसे थे? स्वयं पूर्ण थे। और वो जो है तो आत्मनिर्भर थे। वो जो है तो अपने आप की जरूरतें बराबर पूरी किया करते थे। लेकिन अंग्रेज़ों ने उन्हें नष्ट करके हमारी सामाजिक और आर्थिक उन्नति में महान व्याघात उपस्थित कर दिया। अंग्रेज़ों का उद्देश्य भारत के आर्थिक शोषण का कारण ही नहीं था। इसके पूर्ति के लिए उन्होंने एक और तो देशी उद्योग धंधों को भी नष्ट किया और दूसरी ओर विदेशी पूंजी से भारत में नए नए उद्योग स्थापन किए। जैसे रेल, तार, डाक आदि व्यवस्था उन्होंने अपनी आर्थिक सुविधा के दृष्टि से की और सुधार का नाम उसे दिया। देख लीजिए कैसे हाथी के दांत बताने एक होते हैं, खाने एक होते हैं, इस प्रकार का उन्होंने कार्य किया। इतना ही नहीं, उसके आगे बढ़कर उन्होंने शिक्षा प्रसार भी विशाल साम्राज्य को चलाने के लिए सस्ते कलर के उत्पन्न, उत्पादन निर्मित के लिए जो है तो क्या है, शिक्षा का मेकादी के शिक्षा का भी जो है तो क्या है, प्रारंभ किया। वो पद्धति लाकर किस तरह से उस शिक्षा का आज हम देखते हैं, आज भी अंग्रेज़ जाने के बाद भी छोटे छोटे देहातों तक, इतना ही नहीं है, टाउन प्लेस तक, शहरों में तक, जैसे कि हमारे बीड़ का एग्जांपल ले लीजिए आप, सेंट जेवरियस, सेंट एंस, है ना, आज ये स्कूलें वगैरह जो है तो आज भी उनका जाला क्या है, बड़े पैमाने पे फैला हुआ है। और ये एजुकेशन देखकर वो क्या करने वाले थे, इस शिक्षा से केवल क्या है, बाबू और क्लर्कों की निर्मित कर कर उनका जो है तो सारा कारोबार का जो गाड़ा है वो चलाने के लिए हमारे लोगों को नई मेकादी की शिक्षा पद्धति से जो है तो क्या है, हमें ये जो है तो हमारे लोगों के ऊपर उनके मतानुसार कार्य करने के लिए जो है तो क्या है, वो जो है तो यहाँ पर तैयार कर रहे थे। महँगाई, अकाल, टैक्स और दारिद दारिद्रता भारतीय की क्या है, प्रमुख आर्थिक समस्या है। यही कारण है कि कांग्रेस ने राजनीतिक स्वाधीनता के साथ साथ आर्थिक स्वतंत्रता की भी क्या है, मांग की थी। कांग्रेस पार्टी ने केवल राजकीय स्वतंत्रता नहीं चाहिए, हमें आर्थिक स्वतंत्रता भी चाहिए, इस प्रकार की जो है तो मांग की हुई थी। यही कारण है कि कांग्रेस ने राजनीतिक स्वाधीनता की और आर्थिक स्वतंत्रता की बात सन सत्तावन के क्रांति के बाद अंग्रेजों ने अपने समर्थकों को बड़ी बड़ी जागीरें प्रदान कर जमींदार प्रथा को प्रोत्साहन दिया। देख लीजिए, मांग करने के पश्चात सत्तावन के बाद उन्होंने एक नई नीति चली। क्या किया उन्होंने? कि उनके जो समर्थक थे, उनके जो पिट्टू थे, है ना, उनके जो है तो मानने वाले लोग जो थे, है ना, उन्हीं उन्हीं के काम को अमल में लाने वाले हमारे में के कुछ लोग थे। ऐसे लोगों को जो है तो जमींदारी प्रथा के माध्यम से उभारा। कृषक वर्ग पर माल गुजारी का बोझा डाला। प्रथम महायुद्ध के पश्चात कांग्रेस ने विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करके अंग्रेजों की औद्योगिक नीति व आर्थिक शोषण का खुलकर विरोध किया और द्वितीय महाविश्व युद्ध के पश्चात भारत को विश्वव्यापी महंगाई और बेरोजगारी का शिकार होना पड़ा। पूंजीवाद का बोलबाला होने के कारण श्रमिक और कृषक वर्ग शोषक की चक्की में पिसता चला गया। और हमें दिखाई देता है कि प्रमुख रूप से जो है तो शोषक और शोषित ये दो वर्ग यहाँ पर क्या है, निर्माण हुए हुए, और श्रमिक, कृषक, है ना, ये लोग जो है तो क्या है, किस तरह से पीसे जा रहे हैं और उनका खून चूसा जा रहा है, ये भी देखने के लिए मिलता है। अंग्रेजों ने अपनी साम्राज्यवादी सुविधाजनक हित सिद्धि के लिए भारत की औद्योगिक उन्नति की, इस उन्नति के मूल में शोषण ही क्या है, छुपा हुआ है। कालांतर में स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात कुछ हद तक ये चित्र बदलाव हुआ हमें आज क्या है, देखने के लिए मिलता है। अब देख लीजिए ना, अंग्रेजों ने भले ही हम पर राज्य किया, शासन किया, सुविधा के, समाज सुधार की कुछ बातें वगैरह रखी, लेकिन आर्थिक स्थिति से उन्होंने हमें बहुत निचोड़ा। ये जो है तो क्या है, मुल्क हमारी सोने की चिड़िया थी, किस प्रकार का उसने उसका हाल कर दिया, ये हमें देखने के लिए मिलता। फिर आज़ादी के बाद जैसे हमें दिखाई देता है, नेहरू है, शास्त्री है, है ना, इंदिरा गांधी है, ऐसे बड़े-बड़े जो हमारे महान नेता वगैरह हुए हुए हैं, इन्होंने इसमें जो है तो क्या है, भारत को आगे लाने के लिए आर्थिक स्थिति में जो है तो क्या है, अच्छे जो है तो फैसले कर कर जो है तो भारत की उन्नति की। और आज तो ऐसी स्थिति है कि फिर से हम जो है तो क्या है, विपरीत दिशा में चलते हुए नजर आ रहे हैं। खैर छोड़ दीजिए, मैं आप लोगों के सम्मुख अभी इस वक्त आर्थिक परिस्थिति को रखने के पश्चात अब जो है तो साहित्यिक परिस्थिति के ऊपर प्रकाश डालना चाह रहा हूँ। इस पर स्थूल झांकी के रूप में मैं जो है तो प्रकाश डालना चाह रहा हूँ, क्योंकि ये जो है तो साहित्यिक परिस्थिति के अंतर्गत यदि हम काव्य साहित्य और गद्य साहित्य जो देखने वाले हैं, उसमें जो है तो डिटेल में सारा क्या है, आधुनिक काल का साहित्य आने वाला है।
इस महाकाय काल को, क्योंकि आदि भक्ति रीति तीनों कालों की तुलना में एक काल ये आधुनिक काल होने के कारण जो है तो कम जो है तो शब्दों में यह हमें दिखाई देता है कि एक पीरियड में हम समाप्त नहीं कर सकते, क्योंकि उसे पूरे पाठ्यक्रम के रूप में, पूरे सत्र के रूप में हमें जो है तो क्या है शैन शैन देखना है और दर कदम कदम दर कदम चलना है। तो मैं यहाँ पर एक उसकी एक झांकी आप लोगों के सामने प्रस्तुत करने का प्रयास करता हूँ और साहित्यिक परिस्थितियों पर प्रकाश डालने के बाद यहाँ पर हमारे आधुनिक काल की जो है तो पृष्ठभूमि कहो या परिस्थितियाँ कहो, वो राजनीतिक हो, सामाजिक हो कि धार्मिक हो, क्या आर्थिक हो कि साहित्यिक हो, वो यहाँ पर समाप्त होने का हो, समाप्त हो जाती है। आधुनिक काल के साहित्यिक परिस्थितियों को जब हम देखते हैं तो पता चलता है कि आधुनिक काल का साहित्य जो विषय है और जो शैलियाँ है, ये दोनों क्षेत्रों में अपने पूर्ववर्ती साहित्य से क्या है, ये भिन्न है। इससे पहले भी कहा गया, इतना ही नहीं तो पंचम सत्र में भी हमने उसके ऊपर सविस्तार बात की भी है, षष्ठम सत्र में भी हमने उसका जो है तो क्या है, कहीं ना कहीं उसका जिक्र किया हुआ है। और फिर वही बात कह रहे हैं हम कि आधुनिक काल का साहित्य, उसका जो विषय लेते हैं हम, तो उसकी शैली ये दोनों क्षेत्रों में अपने पूर्ववर्ती साहित्य से क्या है, ये एकदम अलग है, भिन्न है। इस भिन्नता का कारण जहां तात्कालीन राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक है, वहां इस देश में बाह्य संपर्क तथा विविध साहित्य के प्रभाव ने भी इसे महत्वपूर्ण क्या है, योगदान प्रदान किया हुआ है। आधुनिक काल के साहित्य में एक विशिष्ट उदाहरण व्यापकता और विविधता आई है, जिसके फलस्वरूप उसने विशाल जन समूह को खुली आंखों से देखा। भारतेंदु युग आधुनिक हिंदी साहित्य का क्या है, प्रवेशद्वार है, और भारतेंदु हरिश्चंद्र आधुनिक काल के पितामह है। द्विवेदी युग के साहित्य में विषयगत और कलागत अमूल्य परिवर्तन हुए हैं। आधुनिक साहित्य की सबसे महत्वपूर्ण घटना है गद्य का आविष्कार तथा खड़ी बोली का गद्य और पद्य दोनों क्षेत्रों में अभिव्यक्ति का सशक्त माध्यम स्वीकृत होना और साहित्य के विभिन्न रूपों का प्रचलन हुआ। जैसे कि हमने देखा, उपन्यास है, कहानी है, नाटक है, एकांकी है, जीवनी है, आत्मकथा है, संस्मरण है, रेखाचित्र है, आलोचना है, है ना, रिपोर्ताज है, यानी कि और भी आगे आगे हम बढ़ते हैं तो पत्र लेखन है, अंतरसाक्ष है, है ना। तो इस प्रकार विभिन्न रूपों का क्या है, प्रचलन हुआ हुआ यहाँ हमें दृष्टिगोचर होता है। और साहित्य की इन विधाओं का रूप रूप विधान जो है तो पाश्चात्य साहित्य के अनुकरण पर हुआ हुआ है, वर्ण सामग्री की दृष्टि से भी यह नहीं तो विभिन्न काव्य रूपों के लिए भी जिस प्रकार हिंदी साहित्य बंगला, गुजराती और मराठी भाषाओं के साहित्य का क्या ऋणी है, उसी प्रकार वो जो है तो अंग्रेजी साहित्य का भी क्या है ऋणी हमें देखने के लिए मिलता है। तो विद्यार्थी मित्रों देख लीजिए, मैंने आप लोगों के सामने हिंदी साहित्य के आधुनिक काल के इस पेपर को जो है तो प्रारंभ किया और इसमें जो है तो पहला अध्याय जो था आधुनिक काल की परिस्थितियां, उसको जो है तो आज आप लोगों के सम्मुख सारी की सारी परिस्थितियों को स्पष्ट करते हुए इस अध्याय का क्या है मैं समापन कर रहा हूं। और अगले घंटे में जब हम इसके पश्चात का प्रारंभ करेंगे तो उसमें सर्वप्रथम क्या है काव्य साहित्य को देखेंगे। अब काव्य मैंने तो आपको पाठ्यक्रम के समय पहले ही बताया था कि आधुनिक काल की जो है तो क्या परिस्थितियां या पृष्ठभूमि के पश्चात काव्य साहित्य और गद्य साहित्य, ये हमको देखना है। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर विश्वविद्यालय ने स्नातक पाठ्यक्रम के अंतर्गत जितनी बातें रखी है उतनी कोई देखना है। वैसे हिंदी साहित्य का इतिहास बड़ा है, आधुनिक काल भी विस्तृत मात्रा में है और वो पाठ्यक्रम में जो है तो उसमें से जो चुनिंदा हिस्सा रखा हुआ है, है ना, उतना ही देखना है, सब नहीं देखना है, क्योंकि उतने पे ही सवाल जवाब होने वाले हैं। तो हम आने वाले कल के घंटे में जो है तो काव्य साहित्य के अंतर्गत भारतेंदु कालीन कविता या भारतेंदु युगीन कविता, इस पर क्या है चर्चा करेंगे। और वो जो है तो क्या है ये हिंदी साहित्य के आधुनिक काल के अंतर्गत के दूसरे अध्याय को क्या है प्रारंभ करेगा। आज के लिए इतना काफी है, धन्यवाद।